गिरिडी ही जिले के मुफसिल थानक्षेत्र के मेगजीनिया गाउं में अग्यात अपराधियों ने एक महिला की धारधार हत्यार से निर्मम हत्या कर दी। इतना ही नहीं अपराधियों ने महिला के शरीर में कई बार धारधार हत्यार से वार किया, जिसके कारण उसकी मौत हो इस घटना को अंजाम दिया। इस घटना की जानकारी महिला के परिजनों को मिली तो घटना स्थल पर पहुँच कर खून से लतपत महिला को गिरीडी ही सदर अस्पताल में भरती कराया। जहां चिकित्सकों ने महिला को मृत घोशित कर दिया। मृतिका का नाम सरिता देवी पती गोविंद शर्मा बताया जा रहा है। इधर घटना से आक्रोशित ग्रामीनों ने गिरीडी ही गांडेहे पत पर पांडेहे डीही के पास सड़क जाम कर अपराधियों को अविलंब गिरफतार करने की मांग की। वहीं मौके पर पहुँची मुफसिल पोलिस ने लोगों को शांत करवाते हुए भरोसा दिलाया कि जिसने भी इस घटना को अंजाम दिया है जल्द ही पोलिस उसे गिरफतार कर जेल भीजने का काम करेगी। तथा अपराधियों को किसी भी सूरत में बख्षा नहीं जाएगा। तब जाकर जाम को हटा हुआ है। कुछने बाबू भूरे उठकेंगा ले भीनिया तोरल बेटा अर भीनिया तोरी के निया भी करेह लए अर वाए मारी दल के रासतवे पराहू बिटावा हमरा खाली देले रहा है मारी वगरा लाड़ू। के बज़े घर से गई थी। गारा से नीचो भी बज़े। याठ बज़े मार लका है। याठ बज़े मार ले है। कहां पर मारा। याठ बज़े को डूस्मानी था क्या। जमीन के जगडा चले है। किससे चलता था। आपकी कौन थीव हमार पूताया है करें हो बेटावा करें हमें काम आये खाये हैं वहीं आरोपी को जल्द गिरफ्तार करके मामले का खुलासा किया जाएगा तो उसमें हम लोग अभी पता कर रहे हैं और जल्द ही इसकांड का खुलासा हो जाएगा और अपरादी पकड़े जाएगा आपको बता दें कि महिला की किसी से जमीन को लेकर विवाद की खबर सामने आई है ऐसे में प्रतीत हो रहा है कि जमीन विवाद के चलते महिला की हत्या की गई है वहीं पोलिस जाँच के बाद ही मामले का खुलासा हो पाएगा पंजाब केसरी टीवी के लिए गिरेडी ही से दिनेश कुमार रजक के रिपोर्ट अगर आप ये वीडियो फेस्बूक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद